तो गाइस जैसे कि आपने लास्ट एपिसोड के एंड में देखा था, यहाँ पर यू आती है अपनी मम्मी से मिलने के लिए तो उसे पता चल ही जाता है कि उसकी मम्मी भी ज़ॉम्बी बन चुकी हैं। तो अपनी मॉम को देखकर ये उसके पास ही भागते हुए जाने लगती है। उसका डैड पीछे से चिल्ला रहा होता है, बेटा नहीं, वहाँ पर मत जाओ। तभी यहाँ पर यैन फैंग उसका पैर जमा के उसे रोक लेता है। यू चिल्लाते हुए कहती है, मेरे को जाने दो। यैन फैंग कहता है कि तुम मरना चाहती हो, तुम्हें क्या लगता है कि तुम अपनी मम्मी को ज़ॉम्बी बनने से बचा सकते हो? हाँ वो ज़ॉम्बी बन चुकी हैं, तुम्हारा ब्रेन भी इन्फेक्टेड हो जाएगा, तुम भी ज़ॉम्बी बन जाओगी। You यान के मुँह से सारी बातें सुन के एकदम हैरान रह जाती है, बोलती है वो मैं तभी यान आगे बढ़ता है। यान अपने पास से पोशन या पानी निकाल लेता है जिसका उसने नाइट के ऊपर भी यूज़ किया था, बता रहा होता है। किंगसू कहने लगती है, किंगसू बोलने लगती है, अंकल लियन मेरे भाई के पास जो पानी है वो ज़ॉम्बी वायरस को प्योरीफाई कर सकता है, आप लोग परेशान मत होइए, हम लोग आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। After all sister U N हमारी कंपेनियन है। जबकि यू पीछे खड़ी खड़ी शर्मा रही होती है कि यान उसके लिए ये कर रहा है। वो जाकर उसके मदर के ऊपर पानी फेंकता है तो वो चिल्लाना शुरू कर देती है। अंकल कहता है वाइफ ये डीकॉन्टेमिनेशन है। यू बोलती है हाँ मॉम, ज़रा सा होल्ड करिए, फिर आप बहुत जल्दी ठीक हो जाओगे। यान उसकी मॉम की तरफ देखता है और कह रहा होता है लगता है कि यहाँ पर कुछ अजीब हो रहा है। वो गुस्से के साथ यान ली और यान यू का नाम लेती है। और फिर यहाँ पर यू की मम्मी को बुरी वाली मेमोरीज आने लगती है, जिनके हिसाब से जो यू का डैडी है ना वो बिल्कुल भी अच्छा डैडी नहीं था, मतलब कि वो कभी हेल्प भी नहीं करता था, इसके मम्मी भी बस सोता रहता था और दारू पी के मार धाड़ वगैरह, डोमेस्टिक वायलेंस, और साथ ही दूसरों की भी बातें सुननी पड़ती थी यू की मॉम को। ये सारी बैड मेमोरीज उसके दिमाग में आ रही होती हैं।
और वो
कह रही होती है मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ, कोई भी मेरी हेल्प नहीं करता, ये अभी भी रो रही है, मैं क्या करूँ, मैं इसे रोक नहीं सकती, मैं एकदम यूजलेस हूँ, बेकार। और साथ ही और फिर साथ ही वो ज़ोर से चिल्लाती है। यानफन कहता है लगता है कि ये इवॉल्व हो रही है। क्लीन वाटर ज़ॉम्बी वायरस को आगे बढ़ने से रोक सकता था। ये ब्लैक सीड है जिसने उसकी नेगेटिव फिल्म को बढ़ावा दिया, भड़काया। जल्दी से यहाँ से सब लोग बाहर निकल जाओ। ये इन्फेंट सोच रहा होता है जब कोई अपने करीबी लोगों का सामना करता है तो न सिर्फ उसके मन में उसके प्रति प्रेम प्रेमपूर्ण बातें भी रहती हैं, बल्कि उसके प्रति बुरी बातें भी होती हैं। और जो डार्क सीड है और वो सबसे ज़्यादा बुरी चीज़ों को बढ़ावा देता है, बढ़ा चढ़ाकर सौ गुना तेज़ी से उनके दिमाग में फैलाता है। यहाँ पर यू की मोम ने बेड़िया पे तोड़ दी होती हैं लगभग। मुँह कहती है जल्दी से यहाँ से सब निकलो, लेकिन किंग तो अपने भाई के पास पहुँच जाती है, कह रही होती है ब्रदर मैं यानफन कहता है अभी बिल्कुल भी टाइम नहीं है Explain करने का, यहाँ से जाओ, वो एक ऐसे अपोनेंट है जिसका सामना तुम नहीं कर सकते। यू का पापा कहता है my wife तुम जागे। यू बोलती है मोम ये मैं हूँ तुम्हारी बेटी। उसकी मोम फटाक से आगे बढ़ती है और उसके पापा को एक जोरदार थप्पड़ मारती हैं। उसके पापा धम करके ज़मीन पे गिर जाता है और वो गुस्से के साथ यू की तरफ भी देख रही होती है। यानफन कह रहा होता है वो तुम्हारी मदर बिल्कुल भी नहीं है, प्लीज़ मेरे को एक क्लियर माइंड दो ताकि मैं उसको मार सकूँ। और वो साथ ही उसके ऊपर अटैक करने लगता है कि तभी यू बीच में आ जाती है, कह रही होती है कह रही होती है बॉस मैं जानती हूँ कि ये एक ज़ॉम्बी है, लेकिन साथ ही ये मेरी मदर भी है। यू की बात सुनने के बाद यानफेन भी थोड़ा रुक जाता है। उसकी मम्मी हाथ में पावर बनाने लगती हैं यू को मारने के लिए। यू मुड़ कर उनकी तरफ देखती है और साथ ही इमोशनल चेहरा बनाते हुए कहती है मॉम I am sorry. ये देखने के बाद उसकी मॉम भी थोड़ी शौक सी नज़र आती हैं, पर वो मारने लगती हैं उसके ऊपर। तभी जो रू है, यू है वो रोना शुरू कर देती है और कह रही होती है मैं बस यहाँ पर आपसे मिलने के लिए आई हूँ, I am sorry mom, I love you mom. दिखाए थे उसकी बातों का असर हो तो रहा होता है उसकी मोम पर, वो थोड़ी शांत हो जाती है। येन येन फैन भी ये बात नोटिस करता है, कह रहा होता है अरे वो रुक गई, इसका मतलब ये है कि अभी भी चांस है कि उसको बचाया जा सकता है। इस तरह की सिचुएशन मेरे प्राइवेट लाइफ में तो कभी नहीं हुई। यू बोलती है मोम क्या मैं आपको याद हूँ, ये मैं हूँ यू. उसकी मॉम गुस्से के साथ उसको देखती है और साथ ही उसके ऊपर फिर से अटैक करने लगती है। वो डर के मारे अपनी आंखें बंद कर लेते हैं कि तभी यहाँ पर येन उसको पकड़ लेता है और यू के ऊपर चिल्लाते हुए कहता है तुमको अपनी ज़िद को थोड़ा ठीक करने की ज़रूरत है, वो वो सिर्फ तुम्हारी मोम कहने से जाग नहीं जाएंगी। और फिर यहाँ पर येन उनको थोड़ा अच्छे से बांध कर यू के डैड को उठा लेता है फटाक से और साथ ही यू का हाथ पकड़ के उसे बाहर ले जाने लगता है। कह रहा होता है बिल्कुल भी टाइम नहीं है, जल्दी से यहाँ से बाहर निकलो, यहाँ पर रुकने का कोई भी पॉइंट ही नहीं है। हालांकि तुमने मेरे को थोड़ी पॉसिबिलिटी शो करा दी है। ये सुनते ही यू बोलती है कैसी पॉसिबिलिटी? ये इन्फेंट बोलता है इस बात की पॉसिबिलिटी कि तुम्हारी मोम को डबल से इंसान बनाया जा सकता है। ये सुनते से यू थोड़ी हैरान हो जाती है, कह रही होती है क्या वाकई में ऐसा पॉसिबल है? ये इन्फेंट उन दोनों को सेफली बाहर ले आता है और कह रहा होता है हाँ ऐसा पॉसिबल है। ये इन्फेंट कहता है हाँ तुम्हारी मम्मी को डबल से इंसान बनाने के चाबी को जीतने के लिए अपन को डिस्ट्रॉन सिटी के अरेना चैलेंज के रिवॉर्ड को जीतना होगा। और इसी चीज़ के पीछे स्काई व्हील ऑर्गेनाइजेशन भी पड़ी हुई है, एक रैंडम ट्रेडर चैलेंज, उसमें सब कुछ पॉसिबल है। यू बोलती है क्या वाकई में अगर ऐसा है तो हमें भी वहाँ पर चलना चाहिए बॉस। ये सुनते से वो मोटा बंदा भी कहता है अगर भाभी जी को डबल से बचाने की कोई उम्मीद है तो मेरे स्कारलेट रोज़ भी तुम्हारे साथ कोऑपरेट करेगी किसी भी कॉस्ट पर। आ, मुझे पक्का पता है अगर बॉस यहाँ पर होश में होते तो वो भी यही करते, बॉस डेफिनेटली इस बात के साथ देख रही होंगे। किंगसू भी बोलती है चलो ना ब्रदर फिर वहीं चलते हैं। ये इन्फेंट बोलता है बहुत ही जल्दी खुश मत हो, उसे चैलेंज फील्ड में अपन सब बस चारा बन के रह जाएंगे। यहाँ तक कि स्काई व्हील ऑर्गेनाइजेशन भी श्योर नहीं है कि वो जीत सकती है या नहीं। इसलिए अगर तुम आखिरी बार हंसना चाहते हो तो तुमको पहले अपनी ताकत को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, स्ट्रेंथ बढ़ाओ। किंगसू कहती है मैं भी अपनी स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करना चाहती हूँ, लेकिन इतना आसान नहीं है, हमें हमें तो बाहर जाने तक की भी हिम्मत नहीं है और बिना ट्रेडर्स के ये एकदम इम्पॉसिबल है कि हमें एवोल्यूशन पोशन में मिलेंगे, तो स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करना तो दूर की बात है। ये इन्फेंट बोलता है मैं खुद की एक एवोल्यूशनरी मेडिसिन बना रहा हूँ, लेकिन मेरे को इसमें तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत होगी मोमो। मोमो हैरान होते हुए बोलती है क्या मैं? ये इन्फेंट बोलता है हाँ, और बताने लगता है जितनी जल्दी हो सके अपना सामान पैक कर लो और आज रात में और जाओ यू बाहर जाएंगे और बाकी के लोग बेस में रुकेंगे और चेन you और चू शाओ वेन के वापस आने का इंतज़ार करेंगे। सभी कहते हैं यस बॉस। ये इन्फेंट सोच रहा होता है मेरे पिछली लाइफ में ट्यूशन सिटी का एक फेमस पार्क था और यहाँ पर ये इन्फेंट इस टाइम वहीं पर जाने वाला है। और फिर थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है, वो लोग आ चुके रहते हैं उस पार्क के आसपास तो कहीं कि तभी किंगसू इन्फेंट को कॉल करते हुए बताते हैं ब्रदर सिस्टर शाओ वेन और बाकी के लोग ब्रदर सैन के साथ वापस आ गए हैं, लेकिन रास्ते में उन्हें थोड़ी चोट लग गई थी। सिस्टर शाओ म्यूचेन उनका इलाज कर रही है, इसलिए कोई भी सीरियस प्रॉब्लम नहीं है। दिखाया जाता है किंगसू से बात करने के बाद ये इन्फेंट मुझसे बोलता है इस पार्क को अच्छे से एनालाइज करने के लिए अंदर जाने से पहले। वो बोलती है ठीक है, और साथ अपने एबिलिटी का यूज़ करते हुए वो यहाँ पर एनालाइज करना शुरू करती है।
अपने प्लांट से बात करने के एबिलिटी का यूज़ करते हुए कि वो प्लांट से कनेक्ट हो सकती है। तो दिखाया जाता है वो करने के बाद बता रही होती है बॉस इस पार्क के पाँच किलोमीटर के दायरे में लेवल फोर से ज़्यादा का कोई भी म्यूटेंट प्लांट नहीं है। लेकिन यह इन्फेंट बोलता है लेकिन क्या मुँह बताती है लेकिन और वहाँ पर एक एरिया है जिसको मैं अपनी एबिलिटी के साथ डिटेक्ट नहीं कर पा रही हूँ। मेरे को ऐसा फील हो रहा है जैसे कि वो एरिया एकदम ब्लैक होल जैसा है। इसलिए मुझे लगता है कि इस चीज़ की दो पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। उस एरिया में कोई भी लिविंग क्रीचर या फिर प्लांट ही नहीं है, या फिर वहाँ पर कुछ बहुत ज़्यादा पावरफुल म्यूटेड स्पीसीज़ है जिसने अपने आसपास की चीज़ों को अच्छे से खा लिया है। ये इन्फेंट कहता है ऑब्वियसली ये सेकंड वाली पॉसिबिलिटी हो सकती है। वो बोलती है तो क्या अब आप लोग अभी भी अंदर जाने वाले हैं? या इन्फेंट कहता है ऑफ कोर्स, अगर अपन ने इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा नहीं उठाया तो अपन को ये बात कैसे पता चलेगी कि अंदर कोई कचरा था या ट्रेजर। अपने हाथ से मौका छूट सकता है और वो लोग अंदर चढ़ने लगते हैं। उसके बाद उनके मुँह भी सोच रही होती है हाँ बहुत सही कह रहे हैं, अगर आप लोग मुसीबतों का सामना नहीं करेंगे तो हमारी कैपेसिटी कैसे डेवलप होगी। और फिर वो उस एरिया में पहुंच जाते हैं। मोमो कह रही होती है बॉस यहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा शांति है, तो हो सकता है कि फर्स्ट वाला ऑप्शन हो जो पहले मैंने केस करा था।
कि
तभी यहाँ पर कुछ आवाज़ आना शुरू हो जाती है। या इन्फेंट कह रहा होता है तुम गलत हो, वो आ रहा है। और फिर यहाँ पर एक बड़ा सा सांप उनके सामने अपेयर हो जाता है। उसको देखते से मोमो बोलती है अरे ये तो रेड चेन स्नैक है, और जहाँ तक मैंने बुक में पढ़ा था वहाँ पर तो यही बताया गया था कि ये सांप वन पॉइंट फाइव मीटर जितना ग्रो हो सकता है, लेकिन ये तो उससे भी ज़्यादा बड़ा है, तो ये ज़रूर म्यूटेड है। यह इन्फेंट कहता है अभी इसके बारे में बात करने का टाइम नहीं है कि इस सांप के बारे में बुक के अंदर क्या लिखा है, जल्दी से एक्शन करो। और वो यहीं आ रहा है। दिखाया जाता है उस सांप को पास आता देख मोमो का प्लांट वो वाला बंद मोमो की वो प्लांट स्प्रेड हैया कहते हुए आगे बढ़ती है और उस सांप को ज़बरदस्त मुक्का मारती है और उसके एक ही मुक्के में वो ढेर हो जाता है। ये देख के मुँह ये देख के मोमो खुश हो जाती है और कह रही होती है जाओ हो तुम तो बहुत ही ज़्यादा औसम हो। ये इन्फेंट ये देख के सोच रहा होता है ये तो अभी अभी तो फोर्थ लेवल पे पहुंचा है और उसने इतनी आसानी से बस एक ही हिट के साथ लेवल थ्री के म्यूटेंट को मार गिराया। ऐसा लगता है कि मोमो ने इसको काफ़ी अच्छे से कल्टीवेट करा है। मोमो बोलती है बॉस इस सांप का पित्त तो यूजुअल से काफ़ी डिफरेंट है, ये तो एक डायमंड की तरह लग रहा है। ये इन्फेंट भी देखता है और कह रहा होता है ये सांप का पित्ती है, लेकिन ये म्यूटेड होकर क्रिस्टलाइज हो गया है, इसलिए ये काफ़ी अच्छा मटेरियल बन सकता है।
इसके साथ।
साथ में ऐसा इक्विपमेंट बना सकता हूँ जिसके अंदर टॉक्सिक वाली प्रॉपर्टीज़ भी होंगी थोड़ी। ये सुनते से मोमो खुश हो जाती है, कह रही होती है कि वाकई में इसका मतलब जय ने इस बार काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। यह इन्फेंट कहता है हाँ उसने काफ़ी अच्छा काम किया, तो चलो अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं और थोड़ा और मटेरियल को देखते हैं अपने एवोल्यूशन पोशन के लिए। और फिर वो लोग उस पार्क में थोड़ा और आगे निकल आते हैं। यह इन्फेंट कह रहा होता है पार्क का सबसे गहरा हिस्सा वैसे ही है जैसा मैंने सोचा था, विदेशी फूलों और पौधों से भरा हुआ, इसलिए हम एकदम सही जगह पर आए हैं। मोमो कह रही होती है मैंने इन पौधों को पहले कैसे नहीं देखा, क्या ये एवोल्यूशनरी पोशन को बनाने के लिए मटेरियल हैं? यह इन्फेंट कहता है मैं श्योर नहीं हूँ कि ये चीज़ें एवोल्यूशन पोशन बना सकती हैं या नहीं, ये थोड़ा तुम पर डिपेंड करता है। और साथ ही वो अपने पास से थोड़ा पोशन निकाल लेता है, कह रहा होता है ये एक एवोल्यूशन पोशन का सैंपल है जो मेरे पास बचा है, तुम इसके मटेरियल को अच्छे से एनालाइज करो, अगर तुम इसके अंदर के मटेरियल को अच्छे से समझ जाती हो तो फिर अपन के लिए बनाने में काफ़ी आसान हो जाएगा।
और फिर यानफेन जाकर अपने लिए प्लांट कनेक्ट करने लगता है, जबकि यू उस पोर्शन को एनालाइज करना शुरू कर देती है। कह रही होती है सभी लोगों को स्ट्रॉन्ग बनाने का सीक्रेट इसी में छुपा हुआ है, मेरे को अच्छे से बेस्ट करना होगा। वहाँ दूसरी तरफ यानफेन पौधों को कलेक्ट कर रहा होता है अपने लिए जो भी उसे चाहिए। और वहाँ दूसरी तरफ यू का एनालाइज सक्सेसफुल हो जाता है, उसे पता चल जाता है कि इसके अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स हैं और आधे से ज़्यादा तो म्यूटेंट प्लांट के इंग्रेडिएंट्स ही हैं। तो वो कह रही होती है विथ बॉस के स्टोरेज मेथड के साथ में डेफिनेटली इसको बना पाऊँगी। और फिर जैसे वो यानफेन की तरफ देखती है, यानफेन बिजी होता है तो वो कह रही होती है बॉस ने अभी मेरे को नोटिस नहीं करा तो ये अच्छा मौका है। और फिर साथ ही वो उसी बॉटल को निकाल लेती है अपने पास से, और जो कि यानफेन है यू की मोम के ऊपर फेंका था। और वो यहाँ पर बता भी रही होती है कि इस प्योरीफिकेशन वाली बॉटल को उसने चुपके से कलेक्ट कर लिया था क्योंकि वो इसके ऊपर research करना चाहती है। लेकिन अब ये प्योरीफाइड वाटर यू की मम्मी की मौत और लाइफ से कनेक्ट है। और फिर वो उसको एनालाइज करना शुरू कर देती है। कह रही होती है बॉस I am sorry, लेकिन मैं यू की हेल्प करना चाहती हूँ। यानफेन भी हल्का सा मुंह की तरफ देखता है और मन मन कहता है अगर तुम इसके बारे में जानना चाहती थी तो वैसे भी मैं तुम्हें जान नहीं देता। और फिर यहाँ पर यानफेन नोटिस करता है जो प्लांट उसके आगे थे वो हरकत करना शुरू कर देते हैं। ये देखकर यानफेन कहने लगता है तो ऐसा लगता है कि तुम मेरे साथ इतने इसलिए नहीं जाना चाहते हैं, हाँ पर I am sorry, मैं तो तुमको ले जाकर रहूँगा। यह सुनते से वो प्लांट उनके ऊपर अटैक कर देता है यानफेन के ऊपर। यानफेन फटाक से अपनी बर्फ़ निकालते हुए उसके सारे अडे को थोड़ा ब्लॉक कर लेता है और कह रहा होता है तुम गाइस इंटरेस्टिंग हो, तुम तो फोर्थ लेवल के म्यूटेंट प्लांट हो और क्या तुम यहाँ पर मेरे को हर्ट करना चाहते हो। और फिर साथ ही यानफेन यहाँ पर बहुत सारी आइस की तलवारें बना लेता है और कह रहा होता है चलो देखते हैं कि तुम इन ब्लेड के सामने क्या कर पाते हो। और साथ ही वो उन ब्लेड से उनके ऊपर अटैक कर देता है। उसकी पूरी बेलें टहनियाँ जो कुछ भी रहती हैं वो सारी कट के नीचे फेंक जाती हैं। यानफेन बोलता है क्या तुम सामने नहीं आने वाले, ये इसका मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये सुनते से नीचे की ज़मीन कांपने लगती है और एक पौधा एक पेड़ ज़मीन के से बाहर आता है और यानफेन को देखकर ज़ोर से रोल लगाता है। यानफेन कह रहा होता है तो क्या तुम यहाँ के किंग हो, मैं तो इसी का ही तो काफ़ी लंबे टाइम से इंतजार कर रहा था। और साथ ही वो जंप करता हुआ उसके ऊपर अटैक कर देता है।
और बोल
रहा होता है तुम लेवल लेवल फोर के पीक पर हो, इस लेवल पर तुम्हारी बॉडी ही पूरी ट्रेजर है, तुमको मारने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। और उससे पहले वो एक दूसरे को मार पाते कि तभी मुँह चलाते हुए कहती है प्लीज़ और रुक जाओ। ये सुनते से यानफेन थोड़ा रुक जाता है। वो फटाक से पेड़ के पास जाके उसे टच करती है। मोमो उस चीज़ से कहती है हमारा कोई बुरा इंटेंशन नहीं है, हम तो बस यहाँ पर कुछ इंग्रेडिएंट्स के लिए आए हैं, प्लीज़ हमारी हेल्प करो। उसके बाद सुनने के बाद वो प्लांट मुँह की तरफ देखता है, मुँह से कहती है प्लीज़, फिर वो मान जाता है। दिखाया जाता है वो डबल अंदर की तरफ जाता है, मुँह उसको शुक्रिया बोलती है और फिर तभी उसके अंदर से कुछ निकल कर आता है। यानफेन कह रहा होता है आखिर ये क्या चीज़ है, और फिर तभी मुँह देखती है, साथ ही वो चमकता है और उसके अंदर से कुछ तो बाहर आता है फेरी टाइप का। मुँह बोलती है किंग ने हमारी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लिया है, लेकिन उसने कहा है कि हम लिविंग प्लांट को बिल्कुल भी नुकसान ना पहुंचाएं, हम बाकी के जो इंटेबल मटेरियल है वो ले ले सकते हैं और ये यहाँ पर हमारे ऊपर नज़र रखने के लिए है। वो वो फेरी बोलती है इंसान तुम बहुत ताकतवर हो, लेकिन इस जगह पर तुमसे भी ज़्यादा ताकतवर कोई है जो मौके का फ़ायदा उठाकर हमें निकल जाएगा। मैं उसे सप्रेस करना चाहता हूँ, अगर वो निकला तो तुम इंसान भी डिस्ट्रॉय हो जाओगे। यानफेन कहता है ठीक है समझ गए, जैसा कि तुमने कहा मैं वैसे ही करूँगा। यानफेन सोच रहा होता है।
ये सोचता है, लगता है कि ये उसी बंदे या चीज़ के बारे में बात कर रहा है जिसको मोमो पहले एनालाइज नहीं कर पा रही थी। वो ब्लैक सोल टाइप का कुछ पिछले लाइफ में इस जगह को डिवॉवरिंग प्लेस कहा जाता था और ये और ये उस पर्सन से थोड़ा कनेक्टिव नज़र आ रहा है, लेकिन ये पेड़ भी उस पर्सन को सप्रेस करना चाहता है। इसका मतलब ये हुआ कि वो पर्सन अभी इनविंसिबल लेवल तक नहीं पहुंचा है। अगर मैं उसे मार डालता हूँ इस टाइम पर तो यहाँ पर शायद कुछ सरप्राइज आ जाएगा, लेकिन उससे पहले ये सारा मटेरियल कलेक्ट करना बेहतर होगा क्योंकि हमारी टॉप प्रायोरिटी अपनी स्ट्रेंथ को एनहेंस करना है। बिना स्ट्रेंथ के सारी बातें बस खोखली ही होंगी और साथ ही वो सारे मटेरियल को अपने रिंग में कलेक्ट कर रहा होता है। ये देखे वो प्लांट सोचती है, ऐसा लगता है कि उस अंगूठी में एक ऐसी पावर है जिसे मैंने पहले कभी नहीं देखा। इस लिटिल फ्रेंड ने वाकई में मुझ जैसे एक बूढ़े आदमी को जो कि सात सौ या अठारह वर्षों से जीवित है, उसके मन में भी संकट की भावना को पैदा कर दिया है। अगर हम दोनों साथ में मिलकर कोऑपरेट करें तो हम उस आदमी को भी डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। शायद ये वाकई में पॉसिबल हो सकता है। इन्फेंट सोच रहा होता है मेरे पिछली लाइफ का एक्सपीरियंस और लेवल पोर्शन दोनों ही क्या पता इंपॉर्टेंट है मेरे पावर बढ़ाने के लिए। ये बेहतर होगा कि मैं आ, कुछ पावर पोर्शन बना लूँ, पावर अप वाले पोर्शन। अगर मेरे पास कोई पावर अप वाला पोर्शन बचा हो तो मैं उसको एनालाइज करके वो बना सकता हूँ। और वैसे ये पार्क ऐसा लगता है कि इसमें कोई भी नहीं आया अभी तक, तो हो सकता है कि यहाँ पर कोई ट्रेडर भी हो। ये इन्फेंट कहता है यहाँ का हमारा काम तो हो गया, तो चलो अब लोग अपने नेक्स्ट प्लेस पर चलते हैं। कि तभी वो प्लांट कहता है प्लीज़ ज़रा एक मिनट के लिए रुको, हाँ, मैं तुम्हारे साथ कुछ बात करना चाहता हूँ। अगर वो बात सक्सेस हो जाती है तो इस पार्क का सारा प्लांट और मटेरियल जितना चाहे तुम उतार ले जा सकते हो, मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं रोकूंगा। इन्फेंट सोचता है मैंने ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं करता कि अगर मैं अपने अंगूठे को इनके सामने शो करूँगा तो ये इतनी जल्दी रिस्पॉन्स कर देगा। इन म्यूटेंट प्लांट का आईक्यू मेरे पिछली लाइफ की तरह ही है, मैं इन्हें इसलिए मैनिपुलेट कर सकता हूँ। इन्फेंट कहता है अब जबकि तुम मेरे को इतना सब कुछ ऑफर कर रहे हो तो वो काम भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होगा, चलो मेरे को बताओ मैं इसके बारे में सोचूंगा थोड़ा। प्लांट बोलता है मैं उम्मीद करता हूँ कि पार्क के सेंटर के अंदर जो मॉन्स्टर है जो सारी चीज़ों को टेक ओवर कर रहा है उसको मारने में तुम मेरा साथ दोगे। उसको मारने के बाद तुम पार्क के सभी मटेरियल को अपने हिसाब से फ्रीली ले जा सकते हो और साथ ही मैं तुमको एक स्पेशल गिफ्ट भी दूंगा। मुँह बोलती है क्या स्पेशल गिफ्ट, इसका क्या मतलब है? और वो प्लांट बोलता है मैं तुम्हें अपनी बॉडी का म्यूटेड विजडम कोर दूंगा। ये सुनते ही वो थोड़ा हैरान हो जाता है। ये इन्फेंट कह रहा होता है विजडम कोर, और ये भी थोड़ी हैरान हो जाती है ये सुन के। वो प्लांट बोल रहा होता है, वो प्लांट बोलता है मैं देख पा रहा हूँ कि तुम एक क्राफ्ट मैन हो तो तुमको इसलिए अच्छे से पता होगा कि तुम मेरे विजडम कोर का किस तरह से यूज़ कर सकते हो, ये तुम्हारे काफ़ी काम का है। और मोमो सोचती है बॉस का तो काफ़ी सरप्राइजिंग एक्सप्रेशन था इसके ऊपर, ज़रूरी है विजडम कोर काफ़ी ज़्यादा कोई पावरफुल चीज़ होगी, मेरे को हैरानी है क्या मैं इसके ऊपर research कर सकती हूँ। यानफेन उससे कहता है क्या तुम श्योर हो कि तुम मेरे को विजडम कोर दोगे? वो कह रहा होता है हाँ ज़रूर, क्योंकि मैं बाकियों से काफ़ी लंबा जीता हूँ, मेरी म्यूटेशन बाकी प्लांट से थोड़े डिफरेंट है, मेरे पास थ्री इंटेलिजेंट कोर है। यह इन्फेंट कहता है ठीक है मैं समझ गया, मैं तुम्हारे साथ कोऑपरेट करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम पहले मेरे को अपनी वो चीज़ दिखाओ और साथ ही मेरी एक एडिशनल कंडीशन भी है।
अगर हमने उस बंदे से छुटकारा पा लिया तो यहाँ का हम तो यहाँ का सारा ट्रेजर इंक्लूडिंग क्रिस्टल और कोर वो सब मेरा होगा। और वो प्लांट एंड की कंडीशन को मान जाता है, कह रहा होता है नो प्रॉब्लम, तो चलो अब अपन लोग क्या चल सकते हैं। और फिर साथ ही वो आगे चलना स्टार्ट करते हैं। ये इन्फेंट कह रहा होता है कि तुम हमें इसी बॉडी के साथ कंपनी देने वाले हो, अगर कुछ होता है तो तुम तो बहुत जल्दी यहाँ से भाग जाओगे। वो प्लांट बोल रहा होता है हम प्लांट के पास तुम्हारी तरह कोई दिल नहीं होता, मेरे पास रूट है जो कि इस पूरे पार्क में फैली हुई हैं और मैं तुम्हारे साथ फुल्ली कोऑपरेट करूँगा, क्योंकि अगर मैं फेल रहा तो फिर वो चीज़ मेरे को भी डिवोवर कर जाएगी। मोमो येन से पूछती है बॉस आखिर ये विजडम कोर क्या है? येन बताता है कि विजडम कोर एक गॉड लेवल प्रॉप्स है, एक ऐसा प्रॉप्स है जो कि तुम्हारे अंदर एवोल्यूशन और विजडम यानी बुद्धि को एक्टिवेट कर देता है। मोमो बोलती है एक ऐसा प्रॉप जो कि तुम्हारे अंदर एवोल्यूशन और बुद्धि को एक्टिवेट कर दे। ये चीज़ तो सुनने में ही एकदम विश्वास के बाहर लग रही है। ये इन्फेंट बताता है इस तरह की चीज़ें सिर्फ हाई लेवल म्यूटेड क्रीचर के अंदर ही ग्रो होती हैं, क्योंकि हाई लेवल के म्यूटेड इंसानों की तरह अपने अंदर बुद्धि को डेवलप कर लेते हैं, उनके अंदर भी विजडम प्रोड्यूस हो जाती है, क्योंकि उनके ब्रेन को फिर एक इंटेलिजेंट कोर रिप्लेस कर देता है। लेकिन एक कंप्लीट एंटीक्यूटल कोर को पाना बेहद ही मुश्किल होता है, क्योंकि क्योंकि वो विजडम कोर उस म्यूटेड क्रीचर के मरने के बाद डिसअपेयर हो जाती है। अगर तुम उस विजडम कोर को पाना चाहते हो तो तुमको खुद उस म्यूटेड क्रीचर को मारना होगा। मोमो बोलती है ये तो एक लूप ऑफ डेड लग रहा है, तो कोर ऑफ विजडम असल में इस म्यूटेड क्रीचर का ब्रेन है और इसने असल में खुद के ही दिमाग का यूज़ करते हुए हमारे साथ ये डील करी है। और वैसे वो मॉन्स्टर जो कि सब कुछ डिवोवर कर रहा है आखिर कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। या इन्फेंट कहता है इससे फ़र्क नहीं पड़ता, वो चाहे कितना भी स्ट्रॉन्ग हो, हमें जीतना ही होगा, इस अपॉर्चुनिटी को मैं मिस नहीं कर सकता, ना ही छोड़ सकता हूँ। प्लांट बोलता है अब लोग वहाँ पर आ चुके हैं, बस उसके इलाके में एंटर ही करने वाले हैं। मोमो बोलती है यहाँ पर तो काफ़ी कम म्यूटेंट प्लांट है, यहाँ तक कि ये ग्राउंड भी चटका हुआ है और एकदम ड्राई है। ये इन्फेंट कहता है अपने पैरों की तरफ देखना बंद करो, ज़रा सामने की तरफ देखो, हमें जिस मॉन्स्टर को हराना है वो वहाँ है। और मोमो हैरान होते हुए बोलती है आखिर ये कैसे पॉसिबल है, इतना बड़ा डीप पुल, आखिर वहाँ पर किस तरह का म्यूटेड क्रिएचर होगा यार। और वो प्लांट बोलता है शोर मत करना, उसको बिल्कुल भी जगाना नहीं है अपन को, अपन को चुपचाप से एक ही ब्लो के साथ उसको मारना होगा। अगर अपन ने उसके साथ फेस टू फेस लड़ाई करी तो भले ही अपन दोनों मिलकर यहाँ पर उसके साथ फाइट करें तब भी जीत नहीं पाएंगे। क्या तुम जाने के लिए तैयार हो? अगर तुम इसके लिए ठीक हो तो अभी अभी आप लोग अंदर चलेंगे। हया इन्फेंट कहता है वो तो ठीक है, लेकिन एक चीज़ पहले मेरे को करनी है। और फिर साथ ही वो अपने पास से एक घोड़ा निकाल लेता है या फिर एक घोड़ा बना देता है। दिखाया जाता है वो घोड़ा मोमो को चाटना शुरू कर देता है। हया इन्फेंट बोलता है उसने तुम्हारे सेंट को अकोस्टोमेट कर लिया है, तुम यहीं पर मेरा इंतज़ार करो, अगर कुछ भी खतरनाक होता है तो मेरी बिल्कुल भी परवाह मत करना, इस घोड़े के ऊपर चढ़े आना और यहाँ से भाग जाना, पीछे मुड़ के बिल्कुल भी मत देखना।
मुँह बोलती है, लेकिन येटमैन कहता है, ये तुम्हारे बॉस का ऑर्डर है। वो कहती है, ठीक है, समझ गई। और फिर वो दोनों उस हॉल के करीब पहुंच जाते हैं। वो प्लांट बताती है, मैंने बस एक बार इस चीज़ के साथ लड़ाई की है, मैंने इसका पूरा अपीयरेंस नहीं देखा, मैंने बस देखा उसका बड़ा सा कवच, वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा लग रहा था और बेहद ही कठोर था, लेकिन मैंने उसकी चिन की जगह पर एक छेद कर दिया था, हो सकता है कि वही उसका कमज़ोर पॉइंट है। यानफेन बोलता है, ठीक है, समझ गया। और वो दोनों पानी के अंदर डुबकी मार देते हैं। यानफेन सोचता है एक इवॉल्वर की बॉडी को पानी के अंदर मूव करने के लिए ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन वो मॉन्स्टर आखिर वो है किस तरह का। तभी वो प्लांट बोलती है, नोटिस करो, मैं उसकी प्रेजेंस को सेंस कर सकती हूँ, वो रहा। और फिर हमें पता चलता है वो मॉन्स्टर असल में एक बहुत बड़ा जायंट सा क्रैब है, शायद फिफ्थ लेवल का जायंट फेई हैरी क्रैब। ये इन्फेंट उसके ऊपर अटैक करने लगता है और सोच रहा होता है ये तो जागा हुआ लग रहा है, ये तो एक बहुत ही बड़ा म्यूटेड क्रिएचर है, ऐसा लगता है कि इसमें काफ़ी अलग तरह की एबिलिटी इवॉल्व हुई है, इसलिए यहाँ पर ऐसा कोई भी क्रिएचर नहीं है जो इसके ऊपर पहले स्ट्राइक करे। वो उसके ऊपर अटैक कर ही रहा होता है कि तभी वो प्लांट रोक देता है, कह रहा होता है ऐसा मत करना, वो सो ही रहा है अभी नींद में है। उसकी सतर्कता उसे अपनी आंखें बंद करने से रोकती है, लेकिन वो वाकई में सो रहा है। पिछली बार जब मैंने उसके साथ लड़ाई की थी तो मुझे इस बात का एहसास नहीं हुआ था और मुझे बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ा था। मैंने काफ़ी वीक लॉस से सफ़र करा। मोर ओवर अगर अपन उसके ऊपर ऐसा रश अटैक कर देते हैं तो ये उसके ऊपर इफेक्ट ही नहीं करेगा, उल्टा अपन के ऊपर ही बैकफायर हो जाएगा। और बस गाइस इस एपिसोड के लिए इतना ही। अब बाकी की स्टोरी आप लोग नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड। आप मेरे चैनल पर मौजूद पुरानी सीरीज को चेकआउट कर सकते हो, यहीं पर तो प्लेलिस्ट दिख रही होंगी और बीच में लोगों को भी दिख रहा होगा। शायद चैनल का सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना, ताकि जब भी इसका मैं नेक्स्ट पार्ट डालूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो मैं मिलूंगा इसे के नेक्स्ट पार्ट में फिर किससे आप लोगों से। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।